हरियाणा विधानसभा चुनाव में सभी दलों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। आज कांग्रेस ने भी हरियाणा के चरखी दादरी में चुनावी रैली की। इस रैली में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने मोदी सरकार को झूठों का सरदार कह दिया।
पहला तो बोले चुनाव से पहले, मैं चुन के आने के बाद आप लोगों को हर हर एक के जेब में मैं पंद्रह पंद्रह लाख डालूंगा। ये उन्होंने कहा या नहीं कहा? कहा। तो हम झूठ है क्या मोदी जी झूठ है? नहीं, आप खुल खुलकर बोलिए, क्योंकि जो आदमी इस देश का प्राइम मिनिस्टर दस साल से है, क्या ऐसी झूठ बातें बोल सकता है?
खड़गे ने कहा कि बीजेपी वाले डबल इंजन की सरकार होने का दावा करते हैं, लेकिन असल में ये दोनों इंजन एक दूसरे के अपोजिट चलते हैं। खड़गे ने कहा कि बीजेपी और आर एस एस वाले तो अंग्रेजों के एजेंट थे, लेकिन हम लड़ने वाले हैं।
हम पेट्रियट हैं, हम क्या पेट्रियट नहीं हैं? अरे हमारे लोग तो खुल के मैदान में लड़ते हैं। तुम्हारे आर एस एस के लोग छुप के ब्रिटिश के सपोर्ट किए और उनको लड़ने की हिम्मत है, और उनका जो तैयार किया हुआ ये जो लीडर है मोदी जी, उनका तैयार किया हुआ है, और हम लड़ने वाले।
खड़गे ने महिला पहलवानों के मुद्दे को भी उठाया। उन्होंने कहा कि जब महिला पहलवानों को सड़क पर घसीटा जा रहा था, तब देश की नई संसद का उद्घाटन हो रहा था।
इनके जमाने में पहलवानों को, महिला पहलवानों को कुचलते हैं रास्ते पे। जब महिलाएं अपनी बात सुनवाने के लिए उनके ऊपर जो अत्याचार हो रहे थे, जो इसकी बात वो दिल्ली में कह रहे थे और वहां अपने बात रखने के लिए जो महिलाएं, महिला पहलवान थे, तो उनको रास्ते पे घसीट के लेके जा रहे थे और मोदी जी अपना पार्लियामेंट का उद्घाटन कर रहे थे, नया पार्लियामेंट जो अभी टपकता है पानी से।
मल्लिकार्जुन खड़गे ने किसानों के मुद्दे को भी उठाया। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने जय जवान जय किसान के नारे को ही भुला दिया है।
Modi ji को उन लोगों का फिक्र है जिनके पास बहुत धन है, वो धन इकट्ठा करने के लिए, पार्टी को चंदा देने के लिए उनको मदद करते हैं, लेकिन गरीबों को, किसानों को मदद नहीं करते। फर्टिलाइजर पर पांच परसेंट जी एस टी पहले नहीं था। ट्रैक्टर पर वाटर पंप, जो ट्रैक्टर है वाटर पंप है, ऐसे चलाने में बारह परसेंट टैक्स, पेस्टिसाइड अठारह परसेंट जी एस टी। ये काम ये लोग करते हैं, इसीलिए ऐसे लोगों को सत्ता से दूर रखो।
खड़गे ने बी जे पी के OBC प्रेम पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि मोदी ने हरियाणा में वोट पाने के लिए OBC मुख्यमंत्री बनाया।
बी जे पी के लोग इस जाति से जोड़कर मुद्दा भटकाने का प्रयास करते हैं, या सर्व समाज और छत्तीस बिरादरी, ये लोग मिलके रहते, मिलके काम करते हैं। इनको तोड़ने का काम मोदी जी कर रहे हैं, इनको तोड़ने का काम खट्टर कर रहा है, लेकिन हरियाणा के लोग कभी झुकेंगे नहीं, अपना सर नहीं झुकाएंगे, अपनी पगड़ी नहीं उतारने देंगे। ये हरियाणा है।
हरियाणा में पांच अक्टूबर को वोटिंग होगी और आठ अक्टूबर को इसके नतीजे आएंगे। खड़गे के इन दावों पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। आपसे अपील है कि वीडियो को शेयर करें और the news beak को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
साथियों, अगर आपको the news beak का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यू आर कोड को स्कैन करें और News Beak Foundation के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यू आर कोड के अलावा आप यू पी आई के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी U P I I D newsbeak at the rate yes bank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है news beak foundation, account number है zero two three five double eight seven double zero double zero zero six four zero. I F S C code है yes B double zero double zero two three five. Bank का नाम यस बैंक है और ब्रांच है नेहरू पैलेस दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें। टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें eight five nine five seven nine four two two four पर व्हाट्सएप करें।